हेलो फ्रेंड्स, मैं Rahul Jain Namokar gaming world channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, gaming टॉक्स के इस नए एपिसोड में लेकर आए हैं आपके लिए कुछ खास इंटरेस्टिंग gaming news. तो सबसे पहले अगर मैं न्यूज़ की बात करूं तो वह है जेल्डा गेम को लेकर, जो लास्ट ईयर काफी ज्यादा फेमस रही थी। निंटेंडो स्विच कंसोल पर एक्सक्लूसिव टाइटल है। अब बताया जा रहा है कि कंपनी उसकी यूज सक्सेस को देखकर जल्दी जल्दी उसकी डेवलपमेंट को कराने में लगी हुई है और बताया ये तक जा रहा है कि ई थ्री में शायद आपको उसका नया ट्रेलर देखने को मिल जाए जेल्डा की नई गेम का। अब उसका क्या नाम होगा इसके बारे में अभी तक कुछ नहीं बताया गया, लेकिन पूरी कंपनी प्लानिंग में है कि नेक्स्ट ईयर तक उसे लॉन्च कर देगी। वैसे किसी भी गेम को बनाने में तीन साल का टाइम मिनिमम लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि कंपनी पर इतनी यूज सक्सेस जो हुई है इस गेम की, तो कंपनी चाहती है कि फटाफट से निकाल कर धड़ धड़ से पैसा कमा लिया जाए। तो देखते हैं यार। बाकी सुपर मारियो ओडिसी से रिलेटेड अभी तक कोई न्यूज़ सामने नहीं आई कि सुपर मारियो का नया टाइटल कौन सा होगा। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ सुपर मारियो की कोई भी जो नई गेम डेवलपमेंट में चल रही है उसके बारे में जानने के लिए। आप लोगों की क्या राय है जेल्डा के बारे में प्लीज़ बताइए। बाकी पर्सनली मुझे जेल्डा बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगी थी। अगर आप में से किसी ने खेली हो, आपके पास निंटेंडो स्विच कंसोल हो, तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ सेकंड न्यूज़ की, वो है mortal Kombat 11 को लेकर। Mortal Kombat 11 23 अप्रैल को ऑफिशियली रिलीज हो रही है तीनों प्लेटफॉर्म पर, एक्सबॉक्स, पीसी एंड PS4। और दोस्तों इसका जो बीटा वर्जन है उसकी भी रिलीज डेट अब सामने आ गई है, वो है 28 मार्च से। तो लेकिन इसमें एक सबसे बड़ा जो ट्विस्ट आता है निकलकर वो ये आता है कि आपको पीसी पर ये बीटा वर्जन नहीं मिलेगा, अगर आप प्री ऑर्डर करा भी लेते हैं तब भी। लेकिन पीसी पर ये गेम आपको जो गोल्ड एडिशन है वो लगभग दो हजार रुपए का मिलता है, और कंसोल की अगर मैं बात कर लूँ तो वही एडिशन आपको छह हजार रुपए तक का मिलता है। तो यार मतलब अंधेर गर्दी मची हुई है हर तरफ अगर देखा जाए तो, मतलब इतना ज़्यादा मतलब कंसोल वालों को तो ऐसा समझते हैं जैसे ये अंबानी परिवार के लोग खरीदते हैं और जो पीसी है वो गरीबी रेखा के नीचे आता है। तो मतलब यार ये जो छल कपट है और ये कहीं ना कहीं एक तरह से भेदभाव है, ये कम होना चाहिए। और इसके लिए मैं पीसी को जिम्मेदार नहीं ठहराता, मैं ठहराऊंगा कंसोल को। तो कंसोल वालों को ये चीज़ सोचनी चाहिए कि अगर आप इंडिया में कोई गेम अपनी दे रहे हैं तो वहां के प्राइस उनके अकॉर्डिंग रखें, उन गेमर्स की पॉकेट मनी के अकॉर्डिंग रखें, जिससे आपकी जो ऑडियंस है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड कर पाए, बढ़ पाए। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी Mortal Kombat 11 हम ज़रूर परचेस करेंगे और इसके लिए हमने कम्युनिटी टैब में पोल कराएंगे कि आप क्या चाहते हैं कि हम ये जो गेम है पीसी पर परचेस करें कि PS4 पर करें। तो प्लीज़ उस बारे में भी आप लोग ज़रूर ज़रूर कमेंट कीजिएगा जब भी हम पोल कराएंगे। और इसी चैनल पर पोल कराने वाले हैं दोस्तों, और आप लोगों के साथ मल्टीप्लेयर फाइटिंग करने में बहुत ही मजा आएगा।
अब चलते हैं दोस्तों अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, और जिस गेम के बारे में मैं बात करने वाला हूं दोस्तों वो प्ले स्टेशन 4 का एक्सक्लूसिव टाइटल है। माना जा रहा था कि प्ले स्टेशन 4 ने सिर्फ अपने चार ऑफिशियल टाइटल एक तरह से हमारे सामने रिवील किए थे, जिसमें सबसे पहला जो नाम था वो डेज गोन का था, उसके बाद Ghost of Tsushima, the Last of Us 2 and Death Stranding. लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि एक और गेम है जो एक तरह से फिफ्थ एक्सक्लूसिव टाइटल उसका कहा जा सकता है सोनी कंपनी का, और जिसका नाम है जजमेंट। अगर आपने दोस्तों यकूजा गेम खेली हो तो ये उसी की तरह उसी के जोनर पर बनी एक्शन एडवेंचर गेम है जो एक्सक्लूसिव प्ले स्टेशन 4 पर लॉन्च हो रही है और इसे बनाया है सेगा कंपनी ने। तो यार मुझे समझ नहीं आ रहा कि कम मतलब सोनी कंपनी का अगर ये टाइटल है और एक्सक्लूसिव लॉन्च हो रहा है तो फिर क्यों सोनी कंपनी इसका ज़्यादा कुछ प्रचार प्रसार नहीं कर रही। वैसा भी हाल ही में प्ले स्टेशन जो ऑफिशियल चैनल है उस पर इसका ट्रेलर आया था, तो तब जाकर मैंने इसकी जानकारियां हासिल की। तो मुझे नहीं लगता कि ये प्ले स्टेशन 4 के जो एक्सक्लूसिव टाइटल है जिस तरह से वो परफॉर्म करते हैं या जिस तरह का उनका रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, ये गेम कुछ उनके आगे ज़्यादा टिक पाएगी। बाकी इस गेम का जो रिलीज डेट दोस्तों सामने आ रही है आ रही है 25 जून 2019 में, यानी कि ये गेम आपको 26 अप्रैल यानी कि डेज गोन के दो महीने बाद आपको ये गेम भी मिल जाएगी। वैसे हम इस गेम की लाइव स्ट्रीम ज़रूर करेंगे और उसके बाद आप लोग डिसाइड कीजिएगा कि ये गेम परचेस करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे कुछ गड़बड़ घोटाला लग रहा है कि ये गेम इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है और बहुत अच्छी भी निकल सकती है और हो सकता है कि बिल्कुल फ्लॉप भी चला जाए टाइटल। आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं इस बारे में मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। और जजमेंट तो पहला ही टाइटल है, इसकी कोई पहली सीरीज नहीं है, लेकिन सेगा एक बड़ा नाम है, सेगा की सोनिक और बहुत सारी गेम्स हैं जो बहुत फेमस हैं। तो अगर आप लोग एक्साइटेड हैं या यकूजा सीरीज आपको अच्छी लगती है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अब चलते हैं दोस्तों अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, और ये आ रही है Cory Barlog की तरफ से, जो गॉड ऑफ वॉर जैसी लेजेंडरी गेम के डायरेक्टर हैं। उन्होंने बताया है कि जब गॉड ऑफ वॉर जैसी गेम जब डेवलपमेंट में चल रही थी तो उनकी फर्स्ट चॉइस इसका जो नाम है, टाइटल है, गॉड ऑफ वॉर नहीं था। इन्होंने इसका नाम सोचा था एंग्री मैन फ्रॉम ग्रीस करके, लेकिन अच्छा ही हुआ कि यार वो टाइटल इन्होंने नहीं रखा और गॉड ऑफ वॉर एक मतलब ऐसा कैची टाइटल निकला कि हर किसी की जबान पर है, हर कोई गेमर इस गेम से परिचित है कहीं ना कहीं, जिनके पास कंसोल नहीं भी है वो भी कहीं ना कहीं अपने मन में ये इच्छा दबाए बैठे हैं कि कभी इसका इम्यूलेटर आएगा और उन्हें ये गेम पीसी पर खेलने को मिलेगी। साथ ही दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि गॉड ऑफ वॉर 5 से भी रिलेटेड कुछ न्यूज़ सामने आई है, लेकिन उस न्यूज़ को हम करेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में कवर। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि हम गॉड ऑफ वॉर से रिलेटेड आपके सामने एक न्यूज़ लेकर आते रहें तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। करते हैं bye bye and take care.